तो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल scholar english पर। मेरा नाम है Dipika Kumavat और मैं इस चैनल पर वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए english सब्जेक्ट टीच करती हूँ। तो बेसिकली आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं the Hindu editorial का vocab एनालिसिस। आशा करती हूँ कि आप इन सेशंस के साथ रेगुलरली जुड़ रहे हैं और इनका बेनिफिट भी उठा रहे हैं। इन सेशंस का मकसद है आपके vocab पावर को और ज़्यादा इन्हेंस करना। और ये जो vocab सेशंस हैं ये बैंक, एसएससी, रेलवे, यूपीएससी या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए इक्वली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए और ज़्यादा देर ना करते हुए बढ़ते हैं हमारे vocab शो की तरफ और जानेंगे कि आज का हमारा सबसे पहला वर्ड कौन सा है। तो आज का हमारा सबसे पहला वर्ड है डेट्रीमेंट। डेट्रीमेंट का मतलब होता है हानि, जो हमें नुकसान पहुंचाए उससे हम कहेंगे डेट्रीमेंट। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है हार्म या फिर डिसएडवांटेज, यानी कि जो हमें नुकसान पहुंचाए या फिर जिसका हमें कोई फ़ायदा ना हो। एंटोनिम इसका होता है गुड या फिर बेनिफिट, यानी कि अच्छा या फिर फ़ायदेमंद। अब एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है smoking is a detriment to health, यानी कि धूम्रपान करना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो डेट्रीमेंट इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then हमारा अगला वर्ड है मैलेडी। मैलेडी का मतलब होता है बड़ी समस्या और ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है प्रॉब्लम, यानी कि दुविधा या फिर समस्या। अब एग्जाम्पल है the boy is suffering from some strange malady, यानी कि एक लड़का जो है वो किसी अजीब समस्या से पीड़ित था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो मैलेडी इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। Then हमारा अगला वर्ड है इनफीबल। इनफीबल का मतलब होता है कमज़ोर करना और ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है वीकन, यानी कि कमज़ोर। एंटोनिम इसका होता है स्ट्रेंथन, यानी कि मजबूत। अब एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है that bout of pneumonia enfeeble her, यानी कि निमोनिया के उस बीमारी ने उसे कमज़ोर कर दिया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो इनफीबल इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then हमारा अगला वर्ड है काउंटर फैक्चुअल। काउंटर फैक्चुअल का मतलब होता है कल्पना। जब हम कोई चीज़ इमेजिन करते हैं जो वास्तव में रियलिटी में होती ही नहीं है, उससे हम कहेंगे काउंटर फैक्चुअल। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है हाइपोथेटिकल या फिर इमेजिनरी, यानी कि काल्पनिक। एंटोनिम इसका होता है फैक्चुअल, यानी कि वास्तविक। अब एग्जाम्पल समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है if kangaroos had no tails they would topple over, this is counter factual statement, यानी कि यदि कंगारुओं की पूंछ ना होती तो वो गिर जाते। यह बात जो है वो काल्पनिक और तथ्यहीन है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो काउंटर फैक्चुअल इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं।
Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा वर्ड है इरेंट। इरेंट का मतलब होता है भटका हुआ या फिर गलती करना, और ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है मिसबिहेविंग या फिर मिसचीवियस, यानी कि दुर्व्यवहार करना। एंटोनिम इसका होता है वेल बिहेव, यानी कि अच्छा व्यवहार करना। अब एग्जाम्पल देखते हैं। तो हमारा एग्जाम्पल है, she guides the man to correct his mistake but he consider her to be errant, यानी कि वह पुरुष को उसकी गलती सुधारने के लिए मार्गदर्शन करती है लेकिन वह उसे ही गलत मानता है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो इरेंट इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसके बाद हम हमारा नेक्स्ट वर्ड देखेंगे। Then हमारा अगला वर्ड है एग्जाम्पलरी। एग्जाम्पलरी का मतलब होता है उत्कृष्ट, जो सबसे अच्छा हो उसे हम कहेंगे एग्जाम्पलरी। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है फॉल्टलेस या फिर फ्लॉलेस, यानी कि जिसमें कोई गलती ना हो। एंटोनिम इसका होता है डिप्लोरेबल, यानी कि खेदजनक। अब एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है, the teacher praised Sania for her exemplary behaviour in class, यानी कि टीचर ने क्लास में सानिया के अच्छे बिहेवियर के लिए उसकी तारीफ़ की। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो एग्जाम्पलरी इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे हमारा नेक्स्ट वर्ड। तो हमारा अगला वर्ड है इर्रेमेडिएबल। इर्रेमेडिएबल का मतलब होता है अपरिहार्य, जिसे सुधारा ना जा सके या फिर जिसका इलाज ना हो, उसे हम कहेंगे इर्रेमेडिएबल। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है अनफिक्सेबल, यानी कि ठीक नहीं किया जा सकने वाला, और एंटोनिम इसका होता है फिक्सेबल, यानी कि जो चीज़ सुधारी जा सकती है। तो एग्जाम्पल इसका है, his memory suffered irremediable damage, यानी कि उसकी यादाश्त को ऐसा नुकसान हुआ जो कभी सुधारा नहीं जा सकता। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो इर्रेमेडिएबल इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो हमारा अगला वर्ड है रिग्रेसिव। रिग्रेसिव का मतलब होता है प्रतिगामी, यानी कि पीछे की ओर हटने वाला, और ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है बैकवर्ड, यानी कि पीछे जाने वाला। एंटोनिम इसका होता है प्रोग्रेसिव, यानी कि प्रगति करने वाला। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है, it is regressive way of thinking, यानी कि ये सोचने का एक प्रतिगामी तरीका है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो रिग्रेसिव इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है।
Then हमारा अगला वर्ड है रिपोज। रिपोज का मतलब होता है विश्वास या फिर उम्मीद। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है बिलीव या फिर ट्रस्ट यानी कि विश्वास रखना। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है Meera reposed her hopes in the competitive exam, यानी कि मीरा ने कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अपनी उम्मीद बरकरार रखी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो रिपोज इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो हमारा अगला वर्ड है इनकम्युनिकाडो। इनकम्युनिकाडो का मतलब होता है असंपर्क, यानी कि किसी के कांटेक्ट में ना होना। और ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है अनरीचेबल या फिर अनअवेलेबल यानी कि अनु अनुपलब्ध। एंटोनिम इसका होता है अवेलेबल यानी कि उपलब्ध होना। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है yesterday she was incommunicado putting the finishing touches to her autobiography, यानी कि कल वो अपनी ऑटोबायोग्राफी फिनिश कर रही थी, इसीलिए वो किसी के कांटेक्ट में नहीं थी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो इनकम्युनिकाडो इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then हमारा अगला वर्ड है एक्सटर्मिनेशन। एक्सटर्मिनेशन का मतलब होता है निकालना, हटाना या फिर ख़त्म करना। और ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है एलिमिनेशन या फिर इरेडिकेशन यानी कि निकालना या फिर हटाना। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है all doors and window is sealed for the extermination of mosquito, यानी कि मच्छरों को ख़त्म करने के लिए सभी दरवाज़ों और खिड़कियों को बंद कर दिया गया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो एक्सटर्मिनेशन इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसके बाद हमारा अगला वर्ड है डिसऑर्ड। डिसऑर्ड का मतलब होता है रोकना, कोई काम करने से किसी को रोकना, उसे हम कहेंगे डिसऑर्ड। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है डिटर या फिर प्रिवेंट यानी कि रोकना। एंटोनिम इसका होता है परसुएड यानी कि राज़ी करना। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है I try to dissuade him from giving up his job, यानी कि मैंने उसे नौकरी छोड़ने से रोकने की कोशिश की। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो डिसऑर्ड इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then हमारा अगला वर्ड है ट्वीक। ट्वीक का मतलब होता है सुधारना। किसी ओरिजिनल चीज़ में कुछ एडजस्टमेंट या फिर चेंज करके उसे सुधारना, उसे हम कहेंगे ट्वीक। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है एडजस्ट या फिर मॉडिफाई यानी कि सुधारना करना। एग्जाम्पल इसका है we just wanted to tweak his original idea a bit, यानी कि हम बस उसके ओरिजिनल आइडिया को थोड़ा सुधारना चाहते हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो ट्वीक इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ।
देन हमारा वर्ड है मॉर्बिडिटी। मॉर्बिडिटी का मतलब होता है रोगों की संख्या, जनसंख्या में किसी बीमारी का दर, उसे हम कहेंगे मॉर्बिडिटी। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है रेट ऑफ डिजीज़, यानी कि रोगों की संख्या। अब एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है clean water can reduce morbidity from waterborne illnesses, यानी कि स्वच्छ पानी जो है वो पानी से फैलने वाले बीमारियों को कम कर सकता है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो मॉर्बिडिटी इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन हमारा अगला वर्ड है अंडरवे। अंडरवे का मतलब होता है शुरू करना या फिर जारी रहना, और ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है स्टार्ट, यानी कि शुरू करना। एंटोनिम इसका होता है फिनिश, यानी कि ख़त्म करना। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है the construction of the dam project is still underway, यानी कि डैम का जो कंस्ट्रक्शन है वो अभी भी जारी है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो अंडरवे इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो हमारा अगला वर्ड है कोहर्ट। कोहर्ट का मतलब होता है समूह, और ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है ग्रुप। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है the cohort of students graduating this year is exceptionally talented, यानी कि इस साल ग्रेजुएट होने वाले स्टूडेंट्स का जो ग्रुप है वो बहुत ज़्यादा प्रतिभाशाली है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो कोहर्ट इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। देन हमारा अगला वर्ड है एक्सपोनेंशियल। एक्सपोनेंशियल का मतलब होता है तेज़ी, कोई चीज़ जो है वो तेज़ी से बढ़ना, उसे हम कहेंगे एक्सपोनेंशियल। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडवर्ब है। सिनोनिम इसका होता है रैपिडली या फिर क्विकली, यानी कि जल्दी से, तेज़ी से। एंटोनिम इसका होता है स्लोली, यानी कि आराम से। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है the cost of health care has risen exponentially, यानी कि स्वास्थ्य देखभाल की लागत जो है वो तेज़ी से बढ़ रही है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो एक्सपोनेंशियल इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो हमारा अगला वर्ड है प्रीमाइज। प्रीमाइज का मतलब होता है आधारित या फिर आधार होना, और ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है बेस ऑन, यानी कि पर आधारित। अब एग्जाम्पल देखते हैं। तो एग्जाम्पल इसका है the idea that there is life on other planet is the central premise of the novel, यानी कि यह विचार कि अन्य ग्रहों पर भी जीवन है, यह नॉवेल का एक मुख्य आधार है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो प्रीमाइस इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं।
देन इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ। तो हमारा अगला वर्ड है कर्ब। कर्ब का मतलब होता है रोकना और ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है रेस्ट्रिक्ट या फिर कॉन्स्ट्रेन, यानी कि रोकना या फिर बाधा लाना। एंटोनिम इसका होता है रिलीज, यानी कि खुला छोड़ना। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है she put a curb on her spending, यानी कि उसने अपने खर्चों पर रोक लगा दी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो कर्ब इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो आज का हमारा लास्ट वर्ड है सुपरिंटेंड। सुपरिंटेंड का मतलब होता है देखभाल करना या फिर निगरानी रखना। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है सुपरविजन, यानी कि निगरानी रखना। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है a crisis had been superintendent by discipline, यानी कि डिसिप्लिन से संकट पर काबू पाया गया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो सुपरिंटेंड इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. Till then keep learning. Thank you.